हुआ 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 है गाइस वेलकम टुमा न्यू ब्लॉग और आज हम जा रहे हैं गुलरबोड डाम जिसे कहते हैं मेनी गोवा और दिखाते हैं आपको कि क्या इसा है वहां करना जा रहा है और मौसा को चलते हैं अब अब जाए हम बाच को शहर में अटर कर गए और यह द्रेम भाबा तो गाइस कि यह ब्लॉग बहुत ही इंटरस्टिंग होने वाला है तो कि आपको पता है तो आप लोग में से बहुत लोग गए होंगे हम भी गए हैं हम अब ब्लॉग नहीं बनाते थे तो आज देखते हैं और देखते हैं क्या क्या वाकवाटर्स करते हैं तो देखते रहिए हम बाइक लाग आते हैं आपके मिलते हैं आप से लुग हो यार एक आज देखें दूर दूर तक कर ना जा रहा और यह है ओफिस और इदर हैं डैम के गेट तो आपको दिखाते हैं अपने कैमरे का व्यू और जूम करके हम काफी दूर खड़े हैं और यह देखिए कहां तक का वो आपको दिखाई दे रहा है वैसे आज बोटिंग नहीं हो रही फिर भी हम आपको दिखाएंगे कि कैसा है यहां करना जा रहा पैसे काफी अच्छा लग रहा है अगर कुछ और लोग होते या भीड होती तो और अच्छा लगता हमने भाईया से पूछा है वो कह रहे हैं कि शाम को 5-6 बजे यहां पर अच्छी भीड होती है और नजारा भी अच्छा होता है तो फिर आएंगे किसी दिन और तब आपक कैसे व्यू रहता है थैंक यू लो गाइज हम चलते हैं आगे और आपको दिखाते हैं आगे का व्यू यहां कई बोटिंग तो नहीं हो रही पर आपको दिखाते हैं यह देखिए यह ओफिस और हम चल लें आगे यहां आगे उसके गेट बने वहें डैम के तो चलते हैं और दिखाते हैं आपको यहां इसा लग रहा है कोई होटल बना हुआ है और इसमें स्विमिंग पूल भी है तो मन तो कर रहा है देखके कि नहा लिया जाए और इधर भी कुछ बना हुआ है इसमें आवाज आ रही है तो चलते हैं आगे देख सकते हैं आप यहां का यह कुछ पत्थरों की इन्होंने वह बना रखा यह पुराना डैम है क्योंकि पहले मिट्टी का टीला टाइप बना के और उसके साइडों पत्थर लगाए जाते थे अब तो नईने टेकनोलोजी से डैम बनने है यहां कुछ स्पोर्ट के लिए भी दे रखी हैं चीजे यह एक ट्रैकिंग के लिए बनाया हुआ है पहार जैसा उसके चड़ने के लिए तो काफी अच्छा व्यू है यहां का आप आ सकते हैं अपने बच्चों के साथ घूमने और यहां की चीजों का एंजॉय कर सकते हैं पर हमेशा ध्यान रखें आए शाम कोई क्योंकि दिन में बहुत दूप होती है तो यहां पर ना तो कोई वोटिंग कर रहा है और ना कोई के एंजॉयमेंट है तो इसने जब भी आए पांच-छे बजे चार बजे के बाद ही आए चलते हैं आगे हमारे ताउ हाथ में लोट अगी हुए चल लाए है यह एक छोटी सी बोट है यह देखे इसे सिंगल आदमी चला सकता है पर सिंगल चला तो लोग डर तो बहुत लग खाया है कि यह है 본 वेरज का गेट चलते हैं आगे आगे और दिखाते हैं आपको आपको ब्युक्त कि है यहां पre च्वटा सा ना रखा कर गारियू आप है लnet दिख रेह sugar है और यह उन्येया प्यार्य एक हम आपको दिखाते हैं कैसे बरा डैम की दिवारे बनाए जाती है रे जिए पानी ओवर हो जाता है तो इसे खोल लेते हैं चैश्टी गहराई तक पानी है उतना पानी है इसे मीटर भाड़ से यहां पर पानी कुछ रोकने के ववस्था कर रखी है और नीचे देखते ही बहुत डर लग रहा है बहुत गहरा ही है पर मैं आपसे कहना चाहूंगा जब भी लोग आते हैं यह गंदगी जरूर मिलेगी आपको हर जगा तो मेरा हाथ जोड़के अन्रोध है कि किरपया कहीं भ हमारे भाईया जित्ती भी पानी के बॉटल पड़ी है इनने सफा करने कोशिक कर रहे हैं दाम का एक्साइट का गेट खोल के और यह सब बॉटले नीचे घट्टी हो जाएंगी यह देखे गाई इससे पानी नहर में छोड़ते हैं और नीचे आपको आवाज आ रही होगी इसके अंदर से जा रहा है ज्यादा खोलने से आसपास के गाउं भी बह सकते हैं इसने कभी कभी दिखाते हैं बिल्कुल पानी के पास करना जा रहा है यह हैं बहुत खतरनाक सीडियां इदर पानी है और इदर गार्डन है इदर हम है तो देखे गाईज बहुत ही डल लग अगर थोड़ा सा भी पैर फिसला तो हम पानी में तो देखते रहें जिस सिर्फ आपके लिए पानी तक जाने की कोशिश यहां बिल्कुल पानी के पास आ गए है आपको दिखाते हैं तो रहे हैं यह वाटर स्पोर्ट के लिए काफी नाओ हैं खुद भी चला सकते हैं कुछ बोट हैं बड़ी जिन में 6-7 जने बैटके और इनकर चार जिसने 500 रुपे दस मिनट के आपको दस मिनट तक दूर तक गुमा के लाएंगे इनका पर परसंट 2500 रुपे चार्ज है हम खूमते तो पर देखा हमने धूप है तो हम इसने गय नहीं बहुत गर्मी हो रही है इसने जब भी आए शाम को याए और यहां का आनन लें कु और नीचे जाकर बोटिंग कर सकते हैं